Hello students, if x and y are directly proportional, बच्चे यहाँ पे हमें गिवन है कि directly proportional है। Find the values of x1, x2 and y1 in the table given below. बच्चे हमें इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू और यहाँ पे इस y1 की वैल्यू को निकालना है। हमें एक चीज तो पता है बच्चे, जब भी कोई directly proportional होगा that means x by y हमारा कांस्टेंट होगा, that means x1 by y1 equals to x2 by y2 equals to बच्चे ऐसे चलता रहेगा हमारा। और यहाँ पे अगर मैं अभी इन दो कॉलम्स को कंपेयर करूं, मैं इन दोनों कॉलम्स को कंपेयर करके यहाँ से x1 की वैल्यू इजीली निकाल सकता हूं। So three by seventy two is equals to x one by one twenty. यहां से अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो बच्चे मेरी x1 की वैल्यू आ जाएगी थ्री इंटू वन ट्वेंटी और ये 72 बच्चे यहाँ पे आ जाएगा, तो 72 इक्वल्स टू x1। तो यहां से मेरी x1 की वैल्यू आ जाएगी बच्चे 5। अब इजीली मैं इन दो को कंपेयर करके x2 की वैल्यू को निकाल सकता हूं। चलिए निकालते हैं। x1 की वैल्यू आ चुकी है बच्चे 5, so 5 by one twenty equals to x two by one ninety two. अब यहां से बच्चे अगर मैं x2 की वैल्यू देखूं तो वो हो जाएगी 5 into one ninety two by one twenty. इसको सॉल्व करके बच्चे मेरा आंसर आ रहा है 8। चलिए अब मैं इन दोनों को कंपेयर करके हमारे y1 की वैल्यू को निकालता हूं। Eight by one ninety two equals to ten by y one. अब यहां से अगर मैं बच्चे y1 की वैल्यू को देखूं, y1 की वैल्यू आ जाएगी बच्चे ten into one ninety two by eight. So ये बच्चे इसको सॉल्व करके आंसर आ रहा है हमारा 240। सो y1 की वैल्यू आ रही है बच्चे 240। सो आई होप इस तरीके से हम कैसे सॉल्व करेंगे directly proportional के क्वेश्चंस को आपको एकदम क्लियर होगा।